हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आई होप कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात कर रहे हैं कक्षा 9 के विज्ञान वर्कबुक के कार्यपत्रक 46 के बारे में। इससे पहले अपन 45 तक कार्यपत्रक कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप उनको देख सकते हैं। इसके साथ साथ ही आप इंग्लिश और गणित के कार्यपत्रक भी वहाँ से देख सकते हैं, उनका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है। अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुरुआत करते हैं विषय वस्तु। विषय वस्तु रहेगी अपनी गुरुत्वाकर्षण, अधिगम बिंदु रहेगा द्रव्यमान, भार, प्रणोद एवं दाब। पहला प्रश्न है, किसी वस्तु का चंद्रमा पर भार पृथ्वी पर इसके भार का एक बटे छह गुना क्यों होता है? तो क्यों होता है वो देखते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के कारण, कारण त्वरण पृथ्वी के त्वरण का छठा भाग है, यानी पृथ्वी का त्वरण उसका छठा भाग होता है। अतः चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार एक बटे छह गुना पृथ्वी की सतह पर वस्तु का भार है। यानी जब कहते हैं कि चंद्रमा पर जाने के बाद वस्तु का भार क्या हो जाता है, कम हो जाता है। अगर यहाँ 60 किलो का है तो वहाँ कितने किलो का होगा, 10 किलो का होगा। सेकंड है, चंद्रयान 3 का भार पृथ्वी की सतह पर मापने पर 15 न्यूटन आता है, इसका भार चंद्रमा की सतह पर मापने पर कितना होगा? वो कितना होगा देखो, चंद्रमा की सतह पर भार एक बटे छह गुना पृथ्वी की सतह पर वस्तु का भार। तो वस्तु का भार यानी पृथ्वी की सतह पर कितना है, एक बटे छह गुना पंद्रह, यानी पंद्रह बटे छह, पंद्रह का छह भाग देंगे तो पाँच बटे दो। तो चंद्रमा की सतह पर यह भार हो जाएगा पाँच बटे दो यानी दो पॉइंट पाँच एन, यानी एन का मतलब न्यूटन, दो पॉइंट पाँच न्यूटन हो जाएगा, यानी उसका छठा हिस्सा। तो जैसे अब इसको छह से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, 15 आ जाएगा। अगला है, चाकू की धार तेज क्यों होती है? तो चाकू की धार तेज इसलिए होती है क्योंकि यह संपर्क क्षेत्र को कम करता है और लगाए गए दबाव को बढ़ाता है। यानी इसके ऊपर क्या लगाया, दाब लगाया जाता है, इसलिए चाकू की धार क्यों तेज होती है, इसलिए तेज होती है क्योंकि उस पर बल लगाया जा रहा है, दाब लगाया जा रहा है। तो चाकू की धार इसलिए तेज होती है क्योंकि यह संपर्क क्षेत्रों, क्षेत्र को कम करता है और लगाए गए दाब को बढ़ाता है। अगला प्रश्न है, घनत्व किसे कहते हैं? किसी पदार्थ के इकाई आयतन में निहित द्रव्यमान को उस पदार्थ का घनत्व कहते हैं। समझ में आ गया, किसी पदार्थ के इकाई आयतन में निहित द्रव्यमान को उस पदार्थ का घनत्व कहते हैं। लास्ट प्रश्न है, उत्प्लावकता से आप क्या समझते हैं? यानी उत्प्लावकता क्या है? जब किसी वस्तु को पानी में डुबोया जाता है तो उस पर पानी के द्वारा ऊपर की ओर एक बल लगता है, उसे उत्प्लावक बल कहते हैं तथा इस घटना को उत्प्लावकता कहते हैं। जब पानी, जब किसी वस्तु को पानी के अंदर अपन डुबोते हैं तो उस पर पानी के द्वारा जो ऊपर की ओर से एक बल लगाया जाता है उसको उत्प्लावक कहते हैं और इसी घटना को उत्प्लावकता कहते हैं। तो I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you.